Morning viewers, welcome to back our channel. आज हम बहुत ही कमाल का हैक देखने वाले हैं जो कि पॉपकॉर्न से जुड़ा हुआ है और इसमें आज हम मिलाने वाले हैं नहाने वाला साबुन। सुन के अचंभा भी लगेगा और देख के आप सरप्राइज भी होंगे। वीडियो बहुत ही यूज़फुल है तो वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का यूज़फुल वीडियो। पहला यूज़फुल टिप मेरा कुकर की रिंग को लेके है। जब ये ख़राब हो जाती है तो अक्सर हम इसका यूज़ ही नहीं करते हैं, ज़्यादातर तो इसे फेंक दिया करते हैं, पर ये बहुत ज़्यादा काम आ सकती है। तो जब भी आप इसे फेंकने का सोच रहे हैं तो इस तरीके से इसका यूज़ ज़रूर लिया करें। हमारे घर में जो क्लॉथ क्लिप होती है ना, इसके रखने के कोई ऑर्गेनाइज़र नहीं होता है, जिसकी वजह से अक्सर ये गुम जाया करती है। आपने क्या करना है, इस रिंग का यूज़ करना है इस क्लॉथ क्लिप को ऑर्गेनाइज या एक जगह इकट्ठा करने के लिए। वैसे भी हम इसे फेंक ही रहे हैं तो क्यों इसे फेंकें जब इस तरीके से हम इसका यूज़ ले सकते हैं। काफ़ी सारी क्लॉथ क्लिप इसके अंदर आ जाएगी, आराम से ये कील पे भी हैंग हो जाएगा। आपसे आपकी क्लॉथ क्लिप बिल्कुल नहीं घूमने वाली है। ट्रिक बहुत ही यूज़फुल है तो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए बढ़ते हैं आज के अगले और यूज़फुल टिप के लिए। कड़ी पत्ता हर सब्जी दाल की स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है। कड़ी में ये स्पेशल यूज़ किया जाता है, तो इस कड़ी पत्ते को हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो इसकी तोड़ने का एक स्पेशल ट्रिक मैं आपको बताने वाली हूँ। नॉर्मल हम इसी तरीके से इसे तोड़ते हैं और बहुत आसानी से ये टूट भी जाते हैं, कोई इसमें दो राय नहीं है, पर एक तरीका और भी आप अपना सकते हैं। तो कड़ी पत्ते को ऊपर से नीचे की बजाय नीचे से ऊपर की तरफ भी आप तोड़ेंगे तो ये बहुत कम टाइम में ज़्यादा पत्तियों को तोड़ देगा और बहुत ही आसान सा तरीका है। ज़रूर ट्राई आउट करके देखिएगा, मुझे ये ज़्यादा आसान लगता है। तो आई होप ये ट्रिक भी आपको पसंद आती है। चलिए बढ़ते हैं आज के अगले यूज़फुल हैक के लिए। ये हैक आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा क्योंकि यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं हम नहाने वाले साबुन का। तो हमने थोड़ा सा नहाने वाला साबुन ग्रेट करना है, लगभग एक चम्मच इतना। बहुत ज़्यादा नहाने वाले साबुन की हमें ज़रूरत नहीं है। और एक ऐसा घरेलू नुस्खा मैं आपको बताने वाली हूँ जो आपकी घर की आधी से ज़्यादा समस्याओं को हल कर देगा। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से इसे ग्रेट कर लिया है। अब इसका मैं यूज़ आपको बताने वाली हूँ कैसे करने वाले हैं। यहाँ मैंने लिए हैं पॉपकॉर्न के मक्के वाले कच्चे दाने। यहाँ पर एक बार में आप जितने भी पॉपकॉर्न खाना पसंद करते हैं उतने पॉपकॉर्न आपने बना लेने हैं। इसे बनाने का तरीका भी मैं आपको बहुत आसान सा आज बताने वाली हूँ। तो यहाँ पर पॉपकॉर्न को बनाने से पहले आप काम करें, कुकर में थोड़ा सा ऑयल लें। अगर आप किसी तरह का कोई मसाला पसंद करते हैं तो वो इसमें आप ऐड कर सकते हैं। वो मैगी मसाला हो सकता है, जीरा पाउडर हो सकता है, जीरावन हो सकता है, तो उसको ऐड इसी तेल में ही कर लें। इससे क्या होगा, पूरे ही पॉपकॉर्न में फ्लेवर फैल जाएगा। उसके बाद ही आप इसमें पॉपकॉर्न डालें। इसके बाद में गैस पे चढ़ाएं और इसे थोड़ा सा पॉप होने तक पकने दें। जब आपको आवाज़ आने लग जाए इसको आपने बंद कर देना है। कभी भी पॉपकॉर्न को बनाते वक्त इसकी रबड़ को नहीं लगाना है और दूसरा इसकी सीटी भी आपको नहीं लगाना है। जब आपको आवाज़ आने लग जाएगी आपको ये सीटी भी हटा देना है। एक ही मिनट के अंदर सारे पॉपकॉर्न बन के रेडी हो जाते हैं। बस बीच बीच में ना एक दो बार आपको इसे चेक करना होगा ताकि इसके बेस में अगर कोई दाना बच जाता है तो वो भी अच्छे से पॉप हो जाए। ट्रिक आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें। यहाँ पर मैंने पॉपकॉर्न पका लिए हैं। अब हम पॉपकॉर्न को दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र करेंगे। हमें जिस तरह का पॉपकॉर्न चाहिए उसकी बजाय ये पॉपकॉर्न की साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ी है तो थोड़ा सा ना हम इसको क्रश करेंगे, हाथों की मदद से करेंगे, आराम से हो जाएगा। आप चाहते हैं तो मिक्सर जार में एक बार इसे ग्राइंड कर लीजिएगा, हाथों से भी बहुत आसानी से हो जाता है। बिल्कुल हमें इसे छोटे छोटे ना इस तरीके से टुकड़े करना है, क्योंकि जो हम रेमेडी बना के रेडी करने वाले हैं उसमें ये बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं। तो छोटे छोटे से मैंने टुकड़े कर लिए हैं। आपने ऐसा कोई बर्तन लेना है जो कि आप खाने पीने में यूज़ नहीं करते हैं या एक्स्ट्रा बेकार में आपके घर में रखा हुआ है। तो मेरे पास है ये टोस्ट बिस्किट वाला ख़राब सा कंटेनर, इसी में मैंने ये पॉपकॉर्न डाल लिए हैं और इसमें ऐड करने वाले हैं वो है मीठा सोडा। मीठा सोडा है लगभग एक चम्मच इतना ऐड करना है। अच्छे से इसे शेक कर लीजिए। इसके बाद में हमने जो नहाने वाला साबुन ग्रेट करके रखा है उसको इसमें ऐड करना है। अगर आप पूछना चाहेंगे कि यहाँ पर साबुन की जगह हम कुछ और यूज़ कर सकते हैं तो आप कपड़े धोने वाला साबुन यूज़ कर सकते हैं, पर कपड़े धोने वाला निरमा सर्फ नहीं यूज़ करना है क्योंकि इसकी स्मेल बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है जो कि इस पॉपकॉर्न के स्वाद को घटा देगी, यानी इसकी जो महक है उसको ऑलमोस्ट ख़त्म कर देगी। तो आप कोशिश कीजिएगा यहाँ नहाने वाले साबुन का ही यूज़ करें। इसके बाद में ऐसे कंटेनर लेना है जो कि खाने पीने में नहीं यूज़ किए जाते हैं, इसमें थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में हमने इसे रख लेना है। अब इसका यूज़ करने वाले हैं हम घर में। हमारा घर हम कितना ही क्लीन क्यों ना रखें पर कॉकरोच से बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। ये ऐसे छुपे रुस्तम होते हैं जो कि रात में निकलते हैं, पूरा घर गंदा करके चले जाते हैं, सुबह उठ के हमें फिर से Cleaning करनी होती है। तो आप एक काम कर सकते हैं, इस तरीके से बाउल में ये रेमेडी बना के रख लीजिए। इसे आप घर के उस कोने में रखिए जहाँ पे आपने कॉकरोच देखे हैं या कॉकरोच छुपने का काम करते हैं। आप इसे किचन में सिलेंडर के पीछे रख सकते हैं, रैक में अंदर इनसाइड रखिएगा क्योंकि ये एक केमिकल है, और फ्रिज के ऊपर भी आप इसे रख सकते हैं। बहुत ही कमाल का है कि ज़रूर करके देखिएगा, कॉकरोच छू मंतर हो जाएंगे, महीनों तक आपको नज़र नहीं आने वाले हैं। तो हर महीने ये काम ज़रूर करके रखें। अगला यूज़फुल हैक मेरा बैग को लेके है। जब भी हम बैग को बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं ना, बच्चे हो या बड़े, इसका चेन ना ख़राब हो जाता है। अगर चेन ना भी ख़राब हो तो इसके ऊपर जिसे हम फिंगर की मदद से पकड़ के चेन को खींचते हैं, ये हिस्सा टूट जाता है। बच्चों के साथ तो स्पेशल होता है क्योंकि बच्चे स्कूल में बैग ले जाते हैं और वो बार बार बैग को खोलना बंद खोलना बंद वाला काम करते हैं। इसकी वजह से इसका जो पकड़न वाला हिस्सा है ये टूट जाता है। अब इसके टूट जाने की वजह से क्या होता है कि ये पर्स हुआ, बैग हुआ, ख़राब हो जाते हैं क्योंकि हमें इसे यूज़ करने में नहीं बनता है। तो आप इसके लिए सेफ्टी पिन का यूज़ कर सकते हैं।
और जहाँ से पकड़न टूट गई है, उसी हिस्से में आपने इस सेफ्टी पिन को लगाना है और इस तरीके से आपने अपना काम चला लेना है। इस कमाल का ट्रिक है, ज़रूर ट्राई आउट करके देखिएगा, क्योंकि बच्चों के साथ स्पेशल ऐसा होता है, बच्चे चेन को तोड़ देते हैं या गलती से उनके साथ हो जाता है। तो अगर ये पकड़न टूट गई है तो जहाँ पर ये पकड़न लगी हुई थी, उसी हिस्से में हमने सेफ्टी पिन को लगाना है। वीडियो को अब गौर से देखिएगा, बिल्कुल इसी तरीके से आपने लगाना है और आपका काम चल जाएगा। बैग चेंज करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होगी। कमाल का ट्रिक है, ज़रूर करके देखिएगा। चले बढ़ते हैं आज के अगले यूज़फुल हैक के लिए। चैनल पर आप आ गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अगला यूजफुल हैक मेरे बर्तनों को लेके है। बर्तनों को हम कितना ही क्लीन क्यों ना कर लें, अगर दाल बना लें या कुछ ऐसा खाना जो कि इसमें पीलापन छोड़ देता है तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। स्पेशल इस तरह के एल्यूमिनियम बर्तनों पर पीले दाग ना जाते नहीं है। आप देख सकते हैं इस तपेले को मैंने अच्छे से क्लीन किया है, उसके बावजूद भी इसमें पीला दाग है। तो इसको आज हम रिमूव करेंगे कोलगेट की मदद से। कोलगेट वाइट सरफेस, एल्यूमिनियम के बर्तन, स्टील के बर्तन और पीतल के बर्तनों पे Cleaning का बहुत अच्छे से काम करता है, हर तरह का दाग धब्बा हटा देता है। तो कोलगेट का आप इस तरीके से भी यूज़ ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं लेना है, एक बार हम ब्रश करने में जितना कोलगेट लेते हैं उतना ही लेना है और ये अच्छे से Cleaning करता है। काम भी इसका Cleaning करने का ही है, तो बस हल्का सा आप इसे रब करिए और जितने भी पीले दाग हैं वो बहुत आसानी से छूट जाते हैं। कमाल का ट्रिक है, ज़रूर करके देखिएगा, क्योंकि इस तरह की प्रॉब्लम को हम महिलाएँ ज़रूर फेस करती है कि बर्तन को कितना ही क्लीन क्यों ना कर ले, उसके बाद भी ये पीले दाग नहीं जाते हैं। बहुत ज़्यादा आप इसे जूने से स्क्रब करने जाएंगे तो इसमें से एल्यूमिनियम ही बाहर आने लग जाता है। तो इस तरीके से ग्रीन स्क्रब की हेल्प से आप इसे अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। आपके सामने ही मैंने इसे क्लीन किया है और इसका पानी भी मैं निकाल के आपको बता रही हूँ। इसके बाद में नॉर्मल बर्तन लिक्विड से आपने इसे ज़रूर क्लीन करना है, ऐसे ही इस बर्तन को यूज़ बिल्कुल नहीं करना है। अब मैं इसे एक बार और क्लीन कर लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको ये बर्तन दिखाती हूँ। जो बर्तन पीले दागों से परेशान थे हम, वो बर्तन का दाग कुछ ही चुटकियों में क्लीन हो गया है। स्पेशल ट्रिक है, ज़रूर ट्राई आउट करिएगा और इसे अपने फैमिली रिलेटिव में शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इस तरह की प्रॉब्लम हर कोई फेस करता है। चले बढ़ते हैं आज के अगले यूज़फुल हैक के लिए। आप इस कोलगेट का यूज़ बोटल्स को क्लीन करने के लिए भी कर सकते हैं। बोतल के अंदर कितनी भी बैड स्मेल हो उसको ये कोलगेट चुटकियों में क्लीन कर देता है। इसकी फुल वीडियो मैंने चैनल पे अपलोड करी है, उसका एंड स्क्रीन पर आपको वीडियो मिल जाएगा, तो ज़रूर क्लिक आउट करके देखिएगा। और आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।